दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point subscriber के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सामने हो मंजिल तो रास्ते ना मोड़ना, जो भी मन में हो वो सपना ना तोड़ना। कदम कदम पर मिलेगी मुश्किल आपको, बस सितारे चुनने के लिए कभी ज़मीन को मत छोड़ना। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 25 जनवरी और स्टार्ट करते हैं आज के करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में हमारे चैनल से करेन्ट अफेयर्स वीडियोस मिलता रहे। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं, वीडियो आखिरी तक देखें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए पहला क्वेश्चन दोस्तों हमारा, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों प्रतिवर्ष राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है ये 24 जनवरी को, ठीक है, ऑप्शन सी। ठीक है, देखिए दोस्तों ये आपको बता दें कि राष्ट्रीय बालिका दिवस प्रत्येक वर्ष 24 जनवरी को मनाया जाता है। और 2019 की विषय वस्तु क्या थी? उज्ज्वल कल के लिए लड़कियों का सशक्तिकरण, ठीक है। और इस दिवस का उद्देश्य क्या है दोस्तों? गिरते हुए बाल लिंग अनुपात के बारे में जागरूकता बढ़ाना और बालिकाओं के आसपास सार्थक माहौल बनाना है, ठीक है। तो राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है ये? तो ये मनाया जाता है दोस्तों प्रतिवर्ष 24 जनवरी को, ठीक है। इस साल का जो थीम है इसका क्या है ये? उज्ज्वल कल के लिए लड़कियों का सशक्तिकरण, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। वीडियो लाइक जरूर करें, टारगेट लाइक से आज का 15,000 लाइक्स का। तो यदि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला जरूर बढ़ाएं। अल्पकालीन वित्त मंत्री और कारपोरेट मामलों के मंत्री किसे नामित किया गया है? दोस्तों ये किया गया है पीयूष गोयल को, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों आपको बता दें पीयूष पीयूष गोयल को अरुण जेटली की अस्वस्थता के दौरान वित्त मंत्री और कारपोरेट मामलों के अल्पकालीन मंत्री के लिए नामित किया गया। और दोस्तों आपको बता दें कि अपने मौजूदा कोयला और Railway मंत्रालय को भी देखते रहेंगे और उन्हें पहले मई 2018 में वित्त मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया था। देखिए दोस्तों अरुण जेटली की अस्वस्थता के दौरान बिना किसी पोर्टफोलियो के एक मंत्री के रूप में नामित किया गया, ठीक है। तो आपको बता दें कि अल्पकालीन वित्त मंत्री और कारपोरेट मामलों का नया मंत्री किसको नामित किया गया है? पीयूष गोयल जी को। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। यूएई के कितने भारतीय विस्तारकों को प्रवासी भारतीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये किया गया है दोस्तों 3, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों 23 जनवरी को संयुक्त अरब अमीरात से 3 भारतीय विस्तारकों को प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आपको बता दें गिरीश पंत, सुरेश सिंह कंधारी और डॉक्टर जुलेखा दाऊद को यह पुरस्कार प्रदान किया। कौन कौन से 3 लोग? गिरीश पंत, सुरेंद्र सिंह कंधारी और डॉक्टर जुलेखा दाऊद।
देखिए दोस्तों, भारतीय प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार एक अनिवासी भारतीय मूल के व्यक्ति यानी एनआरआई के व्यक्ति को या एनआरआई या पीआईओ द्वारा संचालित संस्था या संस्थान को राष्ट्रपति द्वारा ये दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। ठीक है, तो आप याद रखिएगा यूएई के कितने भारतीय विस्तारकों को प्रवासी भारतीय पुरस्कार सम्मानित किया गया है? किए गए तीन लोगों को। कौन कौन से तीन लोग? गिरीश पंत, सुरेंद्र सिंह कंधारी और डॉक्टर जुलेखा दाऊद। ठीक है, और अभी हाल में जो है प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ पे मनाया जा रहा है? ये मनाया गया तो ये मनाया गया है प्रवासी भारतीय महोत्सव, ये मनाया गया है यूपी के वाराणसी में। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। एनआरआई यानी नॉन रेसिडेंट इंडियन इसका फुल फॉर्म होता है एनआरआई का। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। माल और सेवा कर अपीली न्यायाधिकरण की राष्ट्रीय पीठ कहाँ स्थित होगी? तो दोस्तों ये माल और सेवा कर अपीली न्यायाधिकरण की राष्ट्रीय पीठ स्थापित होगी, स्थित होगी नई दिल्ली में। ठीक है, न्यू दिल्ली में। तेईस जनवरी को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने माल और सेवा कर अपीली न्यायाधिकरण की राष्ट्रीय पीठ को गठन को मंजूरी दी है और अपीली न्यायाधिकरण की राष्ट्रीय पीठ दोस्तों नई दिल्ली में स्थित होगी और इसकी अध्यक्षता दोस्तों इसके अध्यक्ष द्वारा की जाएगी। ठीक है, ये जो माल और सेवा कर अपीली न्यायाधिकरण है और इसमें एक तकनीकी सदस्य, एक तकनीकी सदस्य केंद्र और एक राज्य का इसमें शामिल होगा। ठीक है, तो ये नई दिल्ली में स्थापित होगा माल और सेवा कर अपीली न्यायाधिकरण। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा, भारत का निर्वाचन आयोग 24 जनवरी को चुनाव के शामिल और सुलभ बनाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया? तो ये किया है दोस्तों न्यू दिल्ली में ही ये हुआ है। ठीक है, देखिए दोस्तों भारत का निर्वाचन आयोग 24 जनवरी 2019 को दिल्ली में चुनावों के समावेशी और सुलभ बनाने पर एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया है और सम्मेलन के दौरान इसमें कई त्रैमासिक पत्रिका वायस इंटरनेशनल का इसमें जनवरी का अंक जारी किया गया। और दोस्तों इसमें निर्वाचन आयोग भूटान के निर्वाचन आयोग के साथ चुनाव प्रबंधन के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन को भी इसमें नवीनीकृत करेगा। ठीक है, तो आप याद रखिएगा न्यू दिल्ली में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत सरकार ने सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार नामक एक वार्षिक पुरस्कार की स्थापना की है। यह पुरस्कार प्रत्येक वर्ष कब दिया जाएगा? तो ये जाएगा प्रत्येक वर्ष तेईस जनवरी को। ठीक है, ऑप्शन बी। ठीक है दोस्तों, भारत सरकार ने सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन प्राधिकरण को एक वार्षिक पुरस्कार की स्थापना की है और यह उन सभी भारतीय नागरिकों और संगठनों को मान्यता देता है जिन्होंने आपदा प्रबंधन क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य किया है। ठीक है, और दोस्तों पुरस्कार की घोषणा प्रत्येक वर्ष तेईस जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर किया जाएगा। ठीक है, तो आप याद रखिएगा तेईस जनवरी को। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है ये चौबीस जनवरी को। ठीक है, चौबीस जनवरी को। ठीक है, इस दिन का उद्देश्य क्या है? शांति और विकास के लिए शिक्षा की भूमिका का प्रचार करना। देखिए दोस्तों संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में घोषित करते हुए 3 दिसंबर को एक संकल्प अपनाया और दोस्तों आपको बता दें कि भारत में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जयंती मनाने के लिए 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। बात करें अगर अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की तो ये 24 जनवरी को मनाया जाता है, और बात करें अगर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की तो ये मनाया जाता है 11 नवंबर को, ठीक है, 11 नवंबर को, और ये मौलाना अबुल कलाम की जयंती के रूप में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, एक रिपोर्ट के अनुसार 2019 में किस कंपनी को वैश्विक स्तर पर तीसरा सबसे मूल्यवान आईटी सेवा ब्रांड का दर्जा दिया गया है? तो ये दोस्तों इसको दिया गया है, तो ये याद रखिएगा ये टीसीएस को, ठीक है। देखिए दोस्तों, ब्रांड फाइनेंस की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत की Tata consultancy services TCS, Tata consultancy services को 2018-19 में वैश्विक स्तर पर तीसरे सबसे मूल्यवान आईटी सेवा ब्रांड का स्थान दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें कि एक्सेंचर ने दुनिया के सबसे मूल्यवान आईटी सेवा ब्रांड का खिताब अपने नाम किया, ठीक है। एक्सेंचर, इसका क्या नाम है, जो दुनिया का सबसे मूल्यवान आईटी सेवा ब्रांड का खिताब कौन किया है? तो ये याद रखिएगा इसका नाम एक्सेंचर, ठीक है, एक्सेंचर। चलिए, और इसके अलावा दोस्तों आईबीएम को उसमें सेकंड नंबर मिला है, ठीक है, आईबीएम जो है सेकंड नंबर पर है। और तीन अन्य भारतीय आईटी सेवा कंपनियां जो शीर्ष टेन में, शीर्ष दस में वैश्विक गणना पर स्थान पाती हैं, वह इन्फोसिस, एचसीएल और विप्रो, तीन है, ठीक है, इन्फोसिस, एचसीएल और विप्रो। जबकि इसमें अगर बात करें कि एक रिपोर्ट के अनुसार किस कंपनी को वैश्विक स्तर पर तीसरा सबसे मूल्यवान आईटी सेवा ब्रांड का दर्जा दिया गया है, तो ये दिया गया है टीसीएस को, ठीक है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज को। और इसमें टॉप पर कौन है? सबसे शीर्ष सबसे मूल्यवान आईटी कंपनी एक्सेंचर, और सेकंड नंबर पर है आईबीएम, थर्ड पर है टीसीएस। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पंजाब रोपड़ में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान में नेत्रहीनों की सहायता के लिए कौन सा एंड्रॉयड ऐप विकसित किया गया है? तो ये किया गया रोशनी, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, पंजाब के रोपड़ में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने एक एंड्रॉयड ऐप रोशनी को विकसित किया है और इस ऐप को तेईस जनवरी को शुरू किया गया। और इस ऐप इमेज प्रोसेसिंग और एनालिटिक्स का उपयोग करके दृष्टिबाधित लोगों को आसानी से मुद्रा नोटों के मूल्य का निर्धारण में सहायता करेगा। और यह ऐप प्रकाश की स्थिति और होल्डिंग कोड की एक विस्तृत श्रृंखला में अच्छी तरह से काम करेगा, ठीक है। इसका नाम है रोशनी। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, लांस नायक नज़ीर अहमद वानी को 2019 में कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा अशोक चक्र से, ठीक है, ऑप्शन डी अशोक चक्र से, ठीक है। लांस नायक नज़ीर अहमद वानी को अशोक चक्र से सम्मानित किया जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस बैंक ने रवनीत गिल को अपना मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है? तो ये किया एस बैंक का, ठीक है, एस बैंक का। देखिए दोस्तों, एस बैंक ने 24 जनवरी को रवनीत गिल को मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक यानी सीईओ और एमडी सीईओ और एमडी, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और मैनेजिंग डायरेक्टर ये नियुक्त किया है, ठीक है। और रवनीत गिल भारत में ड्यूश बैंक के सीईओ हैं और वो संस्थापक सीईओ राणा कपूर से पदभार ग्रहण करेंगे, जो जनवरी दो हज़ार अंत में अपना ये पद का त्याग कर देंगे, ठीक है। और वह एक मार्च दो हज़ार उन्नीस को या उससे पहले बैंक में पदभार ग्रहण करेंगे, ठीक है। तो किस बैंक ने रवनीत गिल को अपना मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ और एमडी मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया है? एस बैंक का। चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था, दक्षिणी ध्रुव अभियान को सफलतापूर्वक पूरा करने वाली पहली महिला भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी कौन बन गई हैं? तो ये बन गए दोस्तों अपर्णा कुमार। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल हमारा क्या है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल ही में किस राष्ट्रीय स्मारक स्थल में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की याद में बनाए गए संग्रहालय संग्रहालय का उद्घाटन किया है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखना, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे। वीडियो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। और यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, जरूर देख लें। और आप डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स के वीडियो जरूर देखा करें, हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।